अस्सलामुअलैकुम, आज मैं आपको Dry Fish Chili बनाना बताऊंगी। इसके लिए दो पार्ट हैं। ये देखें, पहले फ़िश है बोनलेस, आधा किलो लिए मैंने। ये इसके MARINATION है, एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून पिसी हुई काली मिर्च, एक टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च और एक टेबलस्पून cornflour है। और ये सब सॉस बनेगी एक जो इसके अंदर शामिल होगी और वेजिटेबल्स हैं। इसके लिए दो टीस्पून मैंने गार्लिक लिया है, बारीक काट लिया है। ड्राई चिल्ली है, रेड वाली लंबी वाली तीन अदद, एक टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून पिसी हुई काली मिर्च, दो टेबल स्पून सोया सॉस है, एक टे एक टीस्पून brown sugar है, दो टीस्पून cornflour है और दो टेबल स्पून चिल्ली सॉस है। और ये वेजिटेबल्स में कढ़ाई वाली मिर्चें जिनको मैंने चार पीस लंबाई में काट ली, ये आठ थी। एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च है लंबाई में कटी हुई और एक मीडियम साइज़ की प्याज है लंबाई में कटी हुई और थोड़े से हरी प्याज के पत्ते हैं गार्निशिंग के लिए। ये पहले हम फ़िश को मैरिनेट करेंगे। मैंने बोनलेस क्यूब्स में कटवा ली है फ़िश। अब इसमें नमक, लाल मिर्च, काली मिर्च और ये cornflour हम मिक्स कर देंगे ड्राई ड्राई और इसको पाँच मिनट के लिए हम मैरिनेट के लिए छोड़ देंगे। और एक तरफ ये सॉस बना लेंगे हम, जो cornflour, chilli sauce, soya sauce और brown sugar है। इन चारों चीज़ों को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स करके एक तरफ रख लेंगे। अब मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें मैं क्वार्टर कप ऑयल डाला है और गरम रखा है। अब ये फ़िश को हम इसको दोनों तरफ से दो दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। सिंगल लेयर में दीजिएगा आप पूरे में, क्योंकि फ़िश तो फ़ौरन ही गल जाती है, इसको गलने में देर नहीं लगती। हमें सिर्फ कलर देना है इसके ऊपर। ये देखें, एक दो मिनट में कलर आ गया है, तो अब हम इन सबको टर्न कर देंगे और इस तरह पका लेंगे। देखें ये पक चुकी है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसी ऑयल में हम ये गार्लिक डाल देंगे, उसको सौटे करेंगे और ड्राई रेड चिल्ली भी डाल देंगे हम इसी के साथ।
ये देखिए मैंने इस तरह हरी मिर्चें काटी हैं लंबाई में, शिमला मिर्च और प्याज। अब इसको हम इसमें मिला देंगे। और ये सब प्रोसेस जब आप कर रहे होंगे, आप फुल आंच पे रखिएगा, क्योंकि इसको पकने में दो तीन मिनट लगते हैं, ज़्यादा नहीं पकाते सब्जियों को। बस ये एक दो मिनट स्टर किया, फिर ये काली मिर्च, नमक और कुटी हुई लाल मिर्च हमने मिक्स कर दी है। ये पूरा प्रोसेस तीन से चार मिनट में हो जाता है। ये देखिए अब फ़िश मिक्स कर दिया इसमें। अब जो हमने प्याली में एक सॉस बनाई थी वो सब इसमें डाल देंगे और फुल ही आंच पे इसको दो तीन मिनट हम स्टर कर लेंगे। ये देखें इसका कलर भी चेंज हो गया, cornflour की वजह से ये रेडी हो गया गाढ़ा सा। आपको ज़रूर पसंद आएगा, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसको राइस के साथ हम सर्व कर रहे हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, SHARE करें, COMMENT करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें। अल्लाह हाफिज़।